Welcome to zero Se Genius Tak के आज के इस स्पेशल वीडियो Quiz test में आपसे पूछे जाएंगे gk gs के 50 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा test भी हो जाएगा और नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, राफेल की पहली भारतीय महिला पायलट कौन बनी है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। राफेल की पहली भारतीय महिला पायलट कौन बनी है? answer हो जाएगा option number B, Shivangi Singh. Question number 2, पृथ्वी की सतह का कितने प्रतिशत भाग सागरों से ढका है? पृथ्वी की सतह का कितने प्रतिशत भाग सागरों से ढका है? answer होगा ऑप्शन नंबर सी, लगभग 70%। क्वेश्चन नंबर 3, निम्न में से कौन एक गर्म धारा है? निम्न में से कौन एक गर्म धारा है? answer हो जाएगा option number D, Gulf Stream. Question number 4, विश्व रेबीज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व रेबीज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर सी, 28 सितंबर को। क्वेश्चन नंबर 5, रूस का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? रूस का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? सही answer होगा ऑप्शन नंबर डी, शतरंज। क्वेश्चन नंबर 6, राज्य की कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है? राज्य की कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है? answer है ऑप्शन नंबर सी, राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर 7, किस वर्ष के बजट में जीएसटी का पहली बार उल्लेख किया गया? किस वर्ष के बजट में जीएसटी का पहली बार उल्लेख किया गया? answer है ऑप्शन नंबर ए, 2006-7 के बजट में। क्वेश्चन नंबर 8, राज्यसभा के वर्तमान उपसभापति कौन हैं? राज्यसभा के वर्तमान उपसभापति कौन हैं? answer होगा option number B, Harivansh Narayan Singh. Question number 9, निम्न में से कौन सा देश निम्न में से कौन सा देश भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बांटता है?
निम्न में से कौन सा देश भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बांटता है? answer होगा option number D Myanmar. Question number ten है, निम्न में से कार्य का मात्रक क्या है? निम्न में से कार्य का मात्रक क्या है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए जूल। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने सालों तक राष्ट्रपति रहे? भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने सालों तक राष्ट्रपति रहे? answer होगा ऑप्शन नंबर सी 12 सालों तक, 1950 से बासठ तक। क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव की पद्धति किस देश के संविधान से लिया गया है? भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव की पद्धति किस देश के संविधान से लिया गया है? answer हो जाएगा option number C Ireland. Question number 13, Brahmaputra नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? answer हो जाएगा option number B Jamuna. Question number 14, Port Blair में किसके जेल का कमरा एक पर्यटक स्थल है? पोर्ट ब्लेयर में किसके जेल का कमरा एक पर्यटक स्थल है? answer हो जाएगा option number A Veer Savarkar. Question number 15, Indian Airlines की प्रथम महिला पायलट कौन थी? इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन थी? answer होगा option number A Durva Banerjee. Question number 16, सबसे पहले एयरटेल भारत में 4G सेवा कब शुरू किया? ये सवाल आया था आपके एनटीपीसी exam में। सबसे पहले एयरटेल भारत में 4G सेवा कब शुरू किया? answer होगा ऑप्शन नंबर बी 2012 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 17, भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया उसका नाम था? भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया उसका नाम था? answer होगा option number A Param Sarita. Question number 18, railway board के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? रेलवे बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? answer हो जाएगा option number D Sunit Sharma. Question number 19, जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्यों में से डैश नहीं है। जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्यों में से डैश नहीं है। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु। यहाँ पे क्या होना चाहिए? पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर बीस, गांधी जी किसके माध्यम से सच्चाई प्राप्त करना चाहते थे? गांधी जी किसके माध्यम से सच्चाई प्राप्त करना चाहते थे? answer है ऑप्शन नंबर डी अहिंसा। क्वेश्चन आगे है, कौन व्यक्ति हाल ही में एयर इंडिया के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं? कौन व्यक्ति हाल ही में एयर इंडिया के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं? answer हो जाएगा option number B Rajiv Bansal को। क्वेश्चन नंबर बाईस है, वर्ष 2019 के सर्वश्रेष्ठ हॉकी प्लेयर किसे चुना गया है? वर्ष 2019 के सर्वश्रेष्ठ हॉकी प्लेयर किसे चुना गया है? answer है option number D Manpreet Singh ji को। आगे प्रश्न है, पीसी का क्या अर्थ है? पीसी का क्या अर्थ है? सही answer हो जाएगा पर्सनल कंप्यूटर। answer होगा ऑप्शन नंबर ए निजी कंप्यूटर। क्वेश्चन नंबर 24, किस मध्यकालीन संत ने बीजक की रचना की? किस मध्यकालीन संत ने बीजक की रचना की? सही answer है option number A Kabir Das. Question number 25, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हर साल कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। आगे सवाल है, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कब की गई? भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कब की गई? answer है ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। आगे प्रश्न है, अल्फ्रेड नोबेल किस देश के निवासी थे? अल्फ्रेड नोबेल किस देश के निवासी थे? सही answer है option number B Sweden. Question number 28, NCERT की स्थापना किस वर्ष की गई? एनसीईआरटी की स्थापना किस वर्ष की गई?
सही answer है ऑप्शन नंबर ए 1961 ईस्वी में। आगे प्रश्न है, कोलकाता, मद्रास एवं मुंबई में उच्च न्यायालय की स्थापना किसके शासनकाल में किया गया? कोलकाता, मद्रास एवं मुंबई में उच्च न्यायालय की स्थापना किसके शासनकाल में किया गया? answer है option number C Lord Canning. Question number तीस, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना किस वर्ष किया गया? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना किस वर्ष किया गया? answer है ऑप्शन नंबर सी 1956 ईस्वी में। आगे प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? answer है option number D Rabindranath Tagore. आगे प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया? रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया? answer है ऑप्शन नंबर बी 1913 ईस्वी में। आगे प्रश्न है, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पहली बार पारित किया गया? प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पहली बार पारित किया गया? answer है option number D Lord Ripon. आगे प्रश्न है, डॉक्टर अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? डॉक्टर अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? answer है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में। आगे प्रश्न है, बंगाल विभाजन रद्द किसके काल में हुआ था? बंगाल विभाजन रद्द 1911 ईस्वी में किसके काल में हुआ था? answer है option number B Lord Hardinge द्वितीय के शासनकाल में। आगे प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार के तहत अधिकतम कितने को संयुक्त विजेता घोषित किया जा सकता है? नोबेल पुरस्कार के तहत अधिकतम कितने को संयुक्त विजेता घोषित किया जा सकता है? answer है ऑप्शन नंबर बी तीन व्यक्तियों को। आगे सवाल है, देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई? देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई? answer है ऑप्शन नंबर सी 1956 ईस्वी में। आगे प्रश्न है, योजनाओं को अंतिम स्वीकृति या अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान की जाती है?
योजनाओं को अंतिम स्वीकृति या अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान की जाती है? answer option number B, राष्ट्रीय विकास परिषद। आगे प्रश्न है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? answer है ऑप्शन नंबर सी, पंचम पंचवर्षीय योजना, जो 1974 से 78 ईस्वी तक चला था। सवाल आपके exam में आया था कि पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चला था? 74 से 78। कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही? पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 78 तक चली थी। यहाँ सवाल है कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही? answer option number C, तृतीय पंचवर्षीय योजना, चाइना युद्ध ये सब हुआ था इसी काल में। आगे प्रश्न है, सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 2 वर्षों का। आगे प्रश्न है, सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य देश होते हैं? सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य देश होते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर सी, 15। आगे प्रश्न है, आलू के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? आलू के उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का है? answer हो जाएगा option number D, Uttar Pradesh. आगे प्रश्न है, इटली तथा ईरान का प्रमुख सरकारी दस्तावेज कौन सा है? इटली तथा ईरान का प्रमुख सरकारी दस्तावेज कौन सा है? answer होगा option number C, green book. आगे प्रश्न है, डायनेमो परिवर्तित करता है? डायनेमो परिवर्तित करता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। आगे प्रश्न है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, के टू। आगे प्रश्न है, भारत एवं ब्रिटेन देश का प्रमुख सरकारी दस्तावेज कौन सा है? सही answer हो जाएगा option number D, white paper. आगे प्रश्न है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनाईमुदी। आगे प्रश्न है, वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? सही answer है ऑप्शन नंबर डी, गोदावरी नदी। आगे प्रश्न है, मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? ये सवाल पिछले 50 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे तो अभी स्क्रीन पे शो हो जाएगा, आप क्लिक करके देख सकते हैं। answer होगा ऑप्शन नंबर बी, पेडोलॉजी। मिट्टी का अध्ययन पेडोलॉजी। आपके लिए एक सवाल है, पूरब की मोती किसे कहा जाता है? यदि आप राइट answer बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट answer. और आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने मित्रजनों में शेयर जरूर कर सकते हैं। मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।